भुपाल में भाई वेलफेर सोसाइटी द्वारा 27 अगस्त को एक प्रेस वारता रखी गई जिसमें उन्होंने महीला गुजारा भत्ता ना बने पुरुष शोशन का हतियार जैसे सम्मंदित विश्यों के बारे में बात की और महीलाओं के लिए बनाये गए कानूनों का फायदा उठाने वाले लोगों के खिलाफ आवाज उठाई उनका कहना है कि जो कानून महीला सुरक्षा के लिए बनाये गए हैं उनका उप्योग कर पुरुष का शोशन किया जा रहा है भाई वैलफेर सोसाइटी ने प्रेजवारता के दौरान अपने मुद्दो को रखते हुए कहा कि कुल विलाकर इस्थिती यह है कि पुरुषों को विवा करने का दोशी करार दिया जा रहा है उसे विवाबंधन के नाम पर जबरन बंदुवा गुलामी कराई जा रही है जबकि इस्थि को पुरुषों के बराबर शिक्षा, नौक्री और संपत्ती अधिकार है जिससे उन्होंने तरक्की भी की है लेकिन आज उन्हें विवा के दायत्वों से मुक्ति दिलाकर यौन सचंदता का अनैतिक कानूनी अधिकार देकर समाज को दूशित किया जा रहा है वह भी दहेज प्रतारना के 99% जूटे आरोप लगाकर पती से गुजारा भत्ता के नाम पर जबरन वसूली यानि लीगल एक्स्टॉशन जेल भिजने की हद तक की जा रही है शारिजिक वह मानसिक रूप से स्वस्थ होने के बाद भी उनको आत्म निर्भर होने के लिए प्रेरित नहीं किया जा रहा है बलकि उन्हें न्याया ले द्वारा आजीवन पर जीवी बनाया जा रहा है उन्होंने कहा असमवैधानिक न्याय के नाम पर हो रहे अमानविय का संग्यान लेकर इस जन्मानस को अवश्य बताएं कि मर्द को भी दर्द होता है उँआ युच्थ ताउ धी मिन श रूठा आप incomplete को प्र रόश कि जो insights the Christina में युचे रहाएंध श्यकूर мало आप वेश्यों स्की बेस घ्याग से श्माल आपाणा000 प्रोल्डिद सो आप देख रहे हैं दखल नियूज